Hey guys, welcome back to the channel. Hope करता हूँ कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। सो गाइस, कल हमने आप लोगों के साथ शेयर की थी Maruti S-Presso की डिटेल्स, जिसके अंदर हमने आप लोगों के साथ शेयर किया था इसका प्राइसिंग। बट आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं 2022 Maruti S-Presso के वेरिएंट की, यानी कि brochure details. आज इस वीडियो के अंदर हम सारे वेरिएंट्स को कवर करेंगे एंड देखेंगे कि कौन-कौन से FEATURES आपको एक्सटीरियर में, इंटीरियर में एंड कौन-कौन से आपको सेफ्टी FEATURES देखने के लिए मिल जाता है 2022 spresso के अंदर। सो गाइस, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि ऐसे यूजफुल कंटेंट आप लोगों से मिस ना हो। सो, मैं आप लोगों को बता दूं कि जो इसके अंदर वेरिएंट्स आपको मिलते हैं वो है standard, LXI, VXI, VXI plus and automatic के अंदर आपको VXI optional and VXI plus optional मिल जाता है। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर एक ब्रोशर दिखा रहा हूँ जो कि ऑफिशियल ब्रोशर है फॉर दी spresso 2022। अब सबसे पहले हम बात करेंगे इसके स्टैंडर्ड वेरिएंट के बारे में, यानी कि जो base variant है उसके अंदर आपको कौन-कौन से FEATURES मिल जाते हैं इसके इंटीरियर में। सो, बात करते हैं इसके इंटीरियर की, आपको कौन-कौन सी चीज़ें मिल जाती हैं इसके इंटीरियर में। यहाँ पर डायनामिक सेंटर कंसोल, यानी कि जो सेंटर कंसोल है वो आपको अक्रॉस सेम मिलेगा, uh, from the base variant to the top of the line variant. मैं डिज़ाइनिंग की यहाँ पर सिर्फ बात कर रहा हूँ। साथ ही जो, uh, कमांडिंग सीट है, इसकी सीट्स काफ़ी ज़्यादा ऊंची है क्योंकि इसका ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा है, ये सेम आपको मिलेगा। कैबिन के अंदर आपको जो लाइट्स हैं वो मिल जाएगी हेलोजन के अंदर, ऑफ ऑन और एक ऑटो मोड मिलेगा। Sun visor driver and co driver side पर मिल जाएंगे। अब कंफर्ट के अंदर आपको एसी वगैरह कुछ नहीं मिलने वाला, पावर स्टीयरिंग नहीं मिलेगा, एसरी सॉकेट नहीं मिलेगा। यहाँ पर जो है यूटिलिटी स्पेस मिल जाएंगे फ्रंट कंसोल के पास, यानी कि फ्रंट डैशबोर्ड के पास। साथ ही 1 लीटर की बॉटल होल्डर जो है वो आपको दोनों ही फ्रंट डोर्स पर मिलेगी। रियर में आपको थोड़ा सा यूटिलिटी स्पेस मिल जाएगा। को ड्राइवर साइड पर भी आपको यूटिलिटी स्पेस मिल जाएगा इसके डोर्स में। साथ ही जो फ्रंट जो सीट्स हैं वो आपको रिक्लाइनिंग सीट्स मिल जाती हैं। और Idle-Start-Stop जो फीचर है वो अब ऐड ऑन कर किया गया है, जो आपको base variant में भी अवेलेबल मिल रहा है। अब आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम इसके अंदर नहीं मिलने वाला। साथ ही बात करें सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की, तो हार्टेक्ट प्लेटफॉर्म यूज़ किया गया है, कैबिन एयर फिल्टर मिल जाएगा, साथ ही ABS plus EBD मिल रहा है, सीट बेल्ट रिमाइंडर और ड्राइवर एंड को ड्राइवर के साथ बजर के साथ अवेलेबल दिया जा रहा है। साथ ही रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे, स्पीड अलर्ट सिस्टम मिलेगा, पेडेस्ट्रियन प्रोटेक्शन मिल जाएगी, child proof rear door lock मिलेगा, dual airbags, seat belt pre tensioners and force limiter इसके अंदर मिलेगा एंड पार्किंग ब्रेक वार्निंग मिल जाएगी। सो सेफ्टी के अंदर कोई कमी नहीं रखी गई है। स्टैंडर्ड वेरिएंट के अंदर भी आपको इतने सारे सेफ्टी FEATURES मिल जाते हैं। सो अब बात करते हैं एक्सटीरियर की, तो यहाँ पर आपको, अ, सेम जो बेसिक चीज़ें हैं वो सारी मिलेगी। एसयूवी इंस्पायर्ड जो फ्रंट फेसिया है वो मिल जाएगा, हेडलैम्प्स नॉर्मल मिलेंगे और जो टेल लैम्प्स हैं वो आपको सी टाइप अवेलेबल मिल जाएंगे और साइड बॉडी में क्लैडिंग्स मिल जाती हैं। बात करें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो यहाँ पर आपको डिजिटल क्लस्टर मिलेगा, पर इसके अंदर कोई भी आपको जो एवरेज है, फ्यूल कंजम्पशन, warning, gear shift indicator कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ बेसिक आपको क्लस्टर मिल जाएगा। सो ये थी इसके बेस वेरिएंट की बात। अब बात करते हैं LXI variant की कि आपको LXI variant के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें ऐड ऑन मिल जाएंगी, सिर्फ मैं आपको वो बताने वाला हूँ इस बार। अब आप यहाँ पर अगर नोटिस करेंगे तो इंटीरियर के अंदर आपको कुछ भी ऐड ऑन नहीं मिलता। कंफर्ट की अगर हम बात करें तो इस वेरिएंट से आपको एसी विद हीटर मिल जाएगा, पावर स्टीयरिंग ऐड ऑन मिल जाता है, बाकी चीज़ें सारी ही सेम हैं कंफर्ट FEATURES के अंदर। इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको यहाँ पर भी नहीं मिलने वाला, इसके अंदर भी कुछ भी गिवन नहीं है। बात करें सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की तो यहाँ पर भी कोई भी चीज़ ऐड ऑन नहीं करी है, एग्जैक्ट सेम है। बात करें एक्सटीरियर में तो वहाँ पर भी कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की यहाँ पर भी कोई चेंज नहीं है। सो बेसिकली आपको अगर आप स्टैंडर्ड से LXI variant पर मूव ऑन करते हैं तो आपको जो सिर्फ एड ऑन चीज़ मिली है वो एसी और हीटर है और पावर स्टीयरिंग है। सो ये तो थी LXI variant की बात। अब बात करते हैं VXI variant manual transmission और VXI optional automatic के बारे में। सो यहाँ पर भी जो जो चीज़ें ऐड ऑन हो रही है सिर्फ वो मैं आपको आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो यहाँ पर आपको सबसे पहली चीज़ कंफर्ट के अंदर ऐड हो जाएगी एसेसरी सॉकेट। उसके बाद आपको जो चीज़ अवेलेबल मिल रही है रिमोट कीलेस एंट्री, मतलब जो सेंट्रल लॉकिंग वगैरह है वो आपको यहाँ से अवेलेबल मिल जाती है। फ्रंट में आपको दोनों ही पावर विंडोज़ मिल जाएंगी, साथ ही जो इंटरनली एडजस्टेबल ORVM है वो आपको अंदर से नॉब की तरह आप एडजस्ट कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली अवेलेबल नहीं है। अब ये चीज़ आपको कंफर्ट के अंदर ऐड ऑन की गई है। अब आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम के अंदर यहाँ से इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको VXI manual transmission, VXI optional automatic के अंदर अवेलेबल मिल रहा है, जो है स्मार्ट प्ले डॉक, जिसके अंदर आपको ब्लूटूथ मिलेगा, दो स्पीकर्स मिल जाएंगे, USB कनेक्टिविटी, ऑक्स का फीचर अवेलेबल मिल जाता है। सो ये कुछ आपको एड ऑन FEATURES मिल जाते हैं VXI में। साथ ही अगर हम बात करें सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की तो यहाँ पर जो आपको चीज़ एड ऑन मिल जाएगी ESP with hill hold control आपको अवेलेबल मिलेगा, बट वो भी सिर्फ आपको ऑटोमेटिक के अंदर अवेलेबल दिया जा रहा है। साथ ही speed sensing auto door locks add हो जाएगा, सेंट्रल डोर लॉकिंग यहाँ पर ऐड ऑन दिया गया है। एंड अगर हम बात करें इसके लो फ्यूल वार्निंग और डोर अजार वार्निंग की, तो आपको इसके डिस्प्ले के अंदर ही जो वहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही अगर हम बात करें इसके एक्सटीरियर में तो वहाँ पर आपको एक चीज़ चेंज मिलेगी, बॉडी कलर्ड बम्पर्स आपको यहाँ से ऐड ऑन मिल जाएंगे और रूफ एंटेना आपको इस वेरिएंट से ऐड ऑन हो रहा है एक्सटीरियर के अंदर। साथ ही फुल व्हील कवर्स यहाँ से ऐड ऑन मिल जाएंगे। अब बात करें इसके क्लस्टर मीटर की, तो यहाँ पर आपको जो क्लस्टर मीटर था वही मिलेगा, बट इसके अंदर आपको और चीज़ ऐड ऑन मिल जाएंगी, जैसे कि फ्यूल कंजम्पशन कितना है, एवरेज कंजम्पशन कितना है, साथ ही हेडलाइट ऑन वार्निंग मिल जाएगी, गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिलेगा और गियर पोजीशन इंडिकेटर और डिस्टेंस टू एम्प्टी वाले फीचर भी आपको इस वेरिएंट से अवेलेबल मिल जाएंगे। सो अगर आपको अच्छे खासे FEATURES चाहिए तो VXI variant आप लोगों के वेल के लिए अच्छा वेरिएंट रहने वाला है। अब बात करते हैं इसके top of the line variant की, VXI plus manual transmission and VXI plus optional automatic. So यहाँ पर आपको जो चीज़ एड ऑन मिल जाएगी वो है इसके इंटीरियर के अंदर, जहाँ पर आपको कलर्ड सेंटर में गार्निश अवेलेबल मिल जाएगी। और अगर हम बात करें कंफर्ट की, तो यहाँ पर जो आपको चीज़ एड ऑन मिल रही है वो है रियर पार्सल ट्रे, साथ ही इसके अंदर आपको मिल जाएगा इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM, जो कि पहले अवेलेबल नहीं मिला करता था, ये 2022 से ही आपको अवेलेबल मिल रहा है। सो सिर्फ ये चेंज आपको मिलेगा। उसके बाद जो मेन चेंज है वो इसके इंफोटेनमेंट डिस्प्ले में, जहां पर आपको 17.78 सेंटीमीटर की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट डिस्प्ले मिल रहा है, जिसके अंदर आपको अवेलेबल दिया जा रहा है Apple CarPlay, Android Auto and Bluetooth, साथ ही दो स्पीकर मिल रहे हैं, यूएसबी कनेक्टिविटी ऑक्स मिल रहा है, साथ ही steering mounted audio and voice control आपको अवेलेबल मिल रहे हैं। सो ये फीचर यहाँ पर ऐड ऑन हो चुके हैं। बात करें इसके सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की, तो यहाँ पर आपको एज सच और कोई भी चीज़ ऐड ऑन नहीं हुई है अगर कंपेयर करें VXI variant से। बात करें इसके एक्सटीरियर में, तो यहाँ पर आपको चेंज मिल जाएगा देखने के लिए, जो है इसका बी पिलर आपको ब्लैकड आउट टेप मिल जाएगी और बॉडी कलर्ड आपको ORVMs मिल जाएंगे, body coloured outside door handles मिल जाएंगे। ये आपको चेंज अवेलेबल दिया जा रहा है, बाकी और कोई भी चेंजेस नहीं है। सो ये तो थी कुछ इसके ब्रोशर डिटेल्स। होप करता हूँ कि आप लोगों को समझ आ पाया होगा कि spresso के कौन-कौन से वेरिएंट के अंदर क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं। साथ ही मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ spresso के वॉक अराउंड वीडियो, जो कि आप लोगों को कल अवेलेबल मिलने वाली है। सो गाइस, अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। Till then take care, be safe and bye bye.